हेलो स्टुडेंट क्या आप जहीं बनना चाहते हैं अगर आपका जवाब हाँ है तो हमारे यूट्यूब चैनल राइजिंग सेंटर को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि राइजिंग सेंटर आपके लिए ला रहा है एक कोर्स जिसका नाम है रिवीजन थ्रू कोश्चन्स जी हां आटी क्यू और ये यूट्यूब पर आपके लिए फ्री आप कॉस्ट होगा इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आटी क्या है और किस तरीके से आटी क्यू के द्वारा आपका कंसेप्ट इंप्रूब होर सकता है किसी भी सब्जेक हो उसको क्रैक करने में आ, टी, क्यू का क्या रोल हो सकता है वो सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं ठीक है न इस कोर्स में हम SSJ के प्रीबियस येर के दस साल के कोश्चन का सलूशन बताएंगे और उसी के आधार पर आपको कंसेप्ट भी बताएंगे और रिवीजन करने का तरीका भी बताएंगे और साथी साथ सौट नोट बनाने का भी तरीका बताएंगे ठीक है जब दस सालों का पेपर आप सौल्व करेंगे तो आपको आइडिया भी लग जाएगा कि किस सबजेक्ट से कौन सा टॉपिक बहुत ज़ादा कोश्चन लेकिन हमारा एक भी एक्जाम अभी तक क्रेक नहीं हुआ है हम SSC जेई तक क्रेक नहीं कर पाएं ठीक है न इस परकार के स्टूडेंट किसी भी एक्जाम को इसलिए क्रेक नहीं कर पाते क्योंकि जब यह पेपर में बैठते हैं तो वबर कॉन्फिटेंस होता है इनको जैस से यह कोश्टन को अटेंट करने जाते हैं जब कोश्टन पढ़ने लगते हैं तो होता क्या है जब और नहीं हुआ रहता है इसलिए यह पेपर को आसानी से क्रेक नहीं कर पाते हैं ठीक है तो हमारे course RTQ का यही उद्देश है कि आपका revision बहुत अच्छे से हो और आपका जो concept हो असानी से improve हो सके वो भी questions के दुआरा जो student एक साल दो साल से तयारी कर रहे हैं उन्हें के लिए यह जो course है बहुत ही ज़रा important होने वाला है तो यदि आपका कोई दोस्त आपके संपरकि में हो जो बहुत दिनों से इस्टगल कर रहा हो तो उसको हमारे चैनल के बारे में बताइए क्योंकि इस चैनल पर कल से आपको मिलने लगेंगे RTQ course के lecture इस course में हम लोग क्या करने वाले हैं आपके इनी कमियों को दूर करने वाले हैं ताकि आप आसानी से paper को crack कर सकें ठीक है चलिए example के थुरू आपको बताते हैं कि किस तरीके से RTQ आपके concept को improve करेगा और साथी साथ आपका revision भी हो जाएगा और एक बात और आपको idea भी लग जाएगा कि short note कैसे बनाना है और साथी साथ आपको SECJ के syllabus के बारे में पताद चल जाएगा इस course में हम questions के थुरू आपके knowledge को improve करेंगे plus revision का तरीका बताएंगे ठीक है ना तो चलिए example के लिए ले ले लेते हैं ये questions जो की strength आप material का है ये questions SHCJ में 2016 में आया है तो question देखिए हिंदी में इस कानवाद देखिए नीचे दी गई आकरती में समान बित्रित भार को वहन करने वाली धरन समान ओवर हैंग पर आश्रित है पार्ट के मध में कुन नमन आगूंड सुन्य होगा यदि A बता भी हो ठीक है ना option देखिए option A है 0.75 option B है 0.66 option C है 0.5 और option D है 0.33 ठीक है ना तो questions में दिया हुआ है कि एक horizontal beam है जिसके उपर UDL load लगा हुआ है ठीक है ना और इसकी intensity जो है W kN per meter है ठीक है ना इसमें support भी दिया गया अगर आप figure में देखेंगे तो beam कुछ इस तरीके से बना हुआ है ठीक है ना support के बीच की जो दूरी है ये दूरी B के बराबर है और overhang का जो distance है span के लंबाई है वो A है ये A के बराबर है ठीक है ना questions में पूछा जा रहा है कि अगर इस beam के mid point per maximum bending moment मतलब resultant bending moment zero हो तो A by B का ratio क्या होगा मतलब A upon B का मान क्या होगा ठीक है ना चलिए solution बनाते हैं हम इस questions का उसके लिए हम क्या कर रहे है B के जगह है यह लमान ले रहे है ठीक है हम माल ले रहे हैं यह point A है यह support हमाँ भी है यह point C है यह वाला support और यह point हमारा D है ठीक है ना चुकि इस questions को objective की तरह solve करना है conventional की तरह नहीं हम paper 1 की तयारी करा रहे है ठीक है ना चुकि हमारे questions में पूछा जा रहा है कि maximum bending moment जब 0 होगा तो इसका और इसके ratio का मान क्या होगा A upon B का ratio का value क्या होगा ठीक है ना यानि कि आपको इस beam का bending moment diagram बनाना पड़ेगा तब जाकर के आपको पता चलेगा कि maximum bending moment की value कितनी होगी उस value को जो आप 0 के बराबर करेंगे तब जाकर के A upon B का value पता चलेगा ठीक है ना अगर आप ध्यान से देखें A से B तक कितना जो beam आपको दिखा रहा है अलग से कैंटी लीवर beam की तरह दिखा रहा है और C से D देखेंगे तो आपको फिर केंटी लीवर की तरह दिखेंगा अगर B C को अगर आप देखेंगे ध्यान से अलग से तो यह आपको सिंपली सपोर्डेड beam दिखेंगा जिसपर लोड लगा होगा pretty इस पर एक योड लूड लगा होगा हम क्या कर रहे हैं पहले был के लिए हम क्या कर रहे हैं एबेंड नीचे बढ़ा ले रहे हैं तो थोड़ा सा गया नीचे बढ़ा ले रहे हैं प्रेवे सब्सक्वर चांप द॥र यहां को कैसा कर्षाब बना ट्रच स्वर्च का कौनसेप्ट बना difए है ठीक है पहले अबी के लिए बनाते हैं एबी को अगर ध्यान से देखा जा तब यहां पर फिक्स कर दीजिए और यहां पर हम लोग लगा दे रहे हैं W किलोन्यूटन पर मीटर ठीक है एक केंटी लीवर भी में उस पर UDL लगा है इसका जो सीयर फोर्स डाइगराम होता है और बेंडी मुमेंट डाइगराम होता है कुछ इस तरीके से होता है ठीक है इसको थोड़ा हम लोग नीचे बढ़ा ले रहे हैं हम क्या कर रहे हैं इस लोड को point load में convert कर ले रहे हैं ताकि हम इसका shear force diagram और bending moment diagram बना सके ठीक है इसी को point load में convert कर रहे हैं देखिए ठीक है point load में convert करने के लिए क्या होता है यह intensity और जितनी यह span की लंबाई होती है उसी का गुड़ा करेंगे और यह जो load होगा point load वो mid span में काम करने लगेगा beam के ठीक है तो यह हो जाएगा w into a और यह काम करेगा कुछ इस जगह पार यह convert हो जाएगा kilo newton में मतलब intensity से हट करके यह point load में convert हो जाएगा और बीचों भी इस काम करेगा तो यह दूरी हो जाएगी हमारी a by 2 ठीक है तो चलिए अब बनाते हैं इस beam का sfd cr force diagram और bending moment diagram ठीक है इसके लिए आपको क्या करना पड़ता है एक section लेना पड़ता है beam पर ही ठीक है हम क्या कर ले रहे हैं section बिल्कुली support पर ही ले ले रहे हैं इसी point पर ले रहे हैं b पर ही ठीक है न तो यह जो section लिए है yaks yaks यह इसका left side है यह इसका right side है ठीक है अगर कोई force सेक्षन के बांचे तरफ है और उसका direction नीचे की तरफ है तो उसका जो sign लिया जाता है negative लिया जाता है लेकिन section के बाएं तरफ अगर कोई force है उसका direction अगर ऊपर की तरफ है तो उसको positive लिया जाता है ठीक ना हम देखिए क्या किये हुए हैं यहापर section के बाएं तरफ एक load लग रहा है जो कि नीचे की तरफ आ रहा है ठीक है और वह force है हमारा w into यानि कि यहां पर जो सी यर्फोर्स होगा वो होगा डाबलू इंटू ए ठीक है तो यह बन गया हमारा सी यर्फोर्स डाइगराम यहां पर आपको सी यर्फोर्स जीरो दिखेगा और इस जगहें पर दिखेगा यह हमारा डाबलू इंटू ए ठीक है इस तरीके स्ट्रेंगल बनेगा और यह हो जाएगा हमारा नेगेटिव चलिए आप बात करते हैं इसके बेंडी मोमेंट डाइगराम की ठीक है जो बेंडी मोमेंट देखा जाए तो यह हो जाएगा बल यह हो जाएगी लंबव दूरी इस जगह पर जो बेंडी मोमेंट डेवलप होगा होगा फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस मतलब डाबलू ए स्क्वाइर बाई टू ठीक है अगर साइन कर्वेंशन की बात करें तो बीम के जिस फेस पर लूड लगता उसको बोलते है रिफरेंस फेस अगर रिफरेंस फेस पर अगर टेंसन पायदा करें यह फोर्स बेंडिंग जनेरेट करके तो आपर जो ब्ल्डी मोमेंट होगा और नेगेट्यव होता है ठीक है अथवा यह एगर force नीचे की तरफ इस beam को bend करती है कुछ इस तरीके सो देखेंगे tension में आ जाएगा तब इस जगह पर जो bending moment होगा हो negative होगा ठीक है तो आ जाएगा हमारा जो BMD होगा कुछ इस तरीके सो जाएगा यह होगा हमारा wa square by 2 negative में और जब beam पर UDN load लगा रहता है तो इसका जो BMD होता है वो पैराबोलिक होता थी यह हो जाएगा हमारा पैराबोलिक ठीक है यह हो गया sfd और यह हो गया हमारा bmd तो इस portion के लिए हमारा sfd बन चुका है ठीक है यह sfd बन चुका है ठीक है यह हो गया हमारा wa अगर bmd की बात करना था bmd अमारा पन गया कुछ इस तरीके से wa square by 2 ठीक है चलिए अब बात करते हैं portion cd की ठीक है जो cd portion आप देख रहे हैं कुछ इस तरीके से ठीक है यह देखिए हम सपोर्ट देदे रहे हैं फिक्स जानमुच करके समझाने के लिए इस पर लूड लगा है डबलो किलो न्यूटन पर मीटर ठीक है हम लोग क्या कर रहे हैं इसको point load में convert कर ले रहे है point load में convert करेंगे तो यह distance आपका a है यह हो जाएगा w into a और काम करेगा बिल्कुल बीच में और यह दूरी हो जाएगी हमारी a by 2 ठीक है अब क्या करेंगे अगर cr force निकालना है तो एक section ले लेंगे हम लोग यहां ठीक है अब section के अगर right side देखेंगे आप section के right side देखेंगे तो कोई force नहीं है यानि कि cr force इस जगह पर आ जाएगा 0 ठीक है अब ले लेते हैं section हम लोग इस जगह पर ठीक है जैसे हम section लेंगे तो यहीं पर हमें निकालना है cr force अगर cr force आप निकालेंगे तो cr force का definition यहीं होता है section के right side में जितने vertical direction में force है उन सभी का योगफल कहल आएगा हमारा cr force ठीक है देख रहे हैं हम लोग दायें तरफ के वल एक ही force w into a तो यह होगे हमारा cr force at point c देखिए point c पर cr force होगे हमारा w into a sign convention की बात कर रहे हैं तो section के दायें तरफ अगर कोई force है और उसका direction नीचे की तरफ है तो उसका sign convention positive लिया जाता है ठीक है यानि कि इस beam में यहाँ पर cr force w into a रहेगा और यहाँ पर 0 ठीक है चुकि u dn load लगा है तो cr force डाइगराम जो बनेगा वो linear बनेगा ठीक है तो इस उनों portion के लिए तो सब्सक्राइब अब देखेंगे अगर बीमदी की बात करा तो देखेंगे यह लोड जो है नीचे की तरफ बेंड करेगा नीचे की तरफ बंड करेगा मतलब की बेंडी मोमेंट डाइगर नेगेटिव की तरफ बनेगा और यहाँ पर भी आप देखेंग की सब्सक्राइब अगर बीसी पॉर्शन को अब ध्यान से देखें तो कुछ इस तरीके से हैं यहाँ पर आपको सपोर्ट मिलेगा और यहाँ पर सपोर्ट मिलेगा यह इस पैन की लंबाई जो है यह इस पर लोड लगा है डबलू किलो न्यूटन पर मीटर ठीक है ना यान पर सीयर्फोर्स रहेगा डबलल बाई टू और यहाँ पर भी रहेगा डबलू बाई टू बीचो बीच सीयर्फोर्स अपना साइन चेंज करता है मतलब यहलबाई टू दूरी पर हम निकाल करके नहीं दिखा रहे ठीक है अगर बेंडिंग मॉमेंट डाइकराम की बात करना और बीज में आपको maximum दिखाएगा कुछ इस तरीके से जहाँ पर CR force अपना sign change करेगा वहीं पर maximum bending moment पाया जाता है और यह जो bending moment होगा यहीं पर maximum होगा बीचो बीच यह होगा WL square by 8 यानि कि जो यह BC portion है उसका SFD कुछ इस तरीके से होगा ठीक है यानि कि इसका SFD हम लोग बना सकते हैं ठीक है बीचो बीच क्या कर देंगे CR force को 0 कर देंगे sign change करेगा और आ जाएगा यहाँ पर यह हो जाएगा हमारा WL by 2 और यह हो जाएगा हमारा WL by 2 ठीक है यह हो गया हमारा SFD की बार ठीक है आप बात करते हम लोग BMD की इसके अगर BMD की बात करते हैं इसका bending moment diagram कुछ इस तरीके से बनेगा इस बीच वाले portion का ठीक है न अब क्या है इसके मीड़ इस्पैन में यहाँ पर जो CR force अपना sign change कर रहा है due to loading, loading के कारण ही CR force अपना sign change करता है तब जाकर के उसी point पर bending moment maximum होता है जबकि आप देख रहा है यहाँ पर भी CR force अपना sign change कर रहा है लेकिन यहाँ पर reaction के कारण कर रहा है ना कि loading के कार तो यहीं पर यह maximum bending moment develop होगा mid span पर इसका जो magnitude होता है maximum bending moment का maximum bending moment जो develop होगा mid span पर वो होगा W by 8 bracket में L square minus 2A का whole square ठीक है यहाँ पर जो maximum bending moment develop होता है वो होता W upon 8 जो load दिया हुआ है वो उसके बाद यह span की लंबाई का square minus कर रहे हैं bracket में 2A का whole square कर दे रहे हैं यह जो है overhang span की लंबाई है इतना यहाँ पर maximum bending moment develop होगा अब देखिए यह diagram यहां पर कैसे बनेगा ठीक है अगर हम क्या करें ठीक है अगर क्या हो जाए L बराबर 2A हो जाए L बराबर 2A हो जाए हो जाएगा दो दुना चार अगर यह बराबर टुए हो जाए यह के जगह हम लोग क्या करें तो यह maximum बेंडिंग मुवमेंट जो है तुरंत जीरो हो जाएगा ठीक है न यानि कि जब इसका बेंडिंग मुवमेंट डाइगराम बनाएंगे तो यहां पर बेंडिंग मुवमेंट आपका हो जाएगा जीरो ठीक है जब यह बराबर टुए होगा तो इसका जो करव बनेगा कुछ इस तरीके से बनेगा तो इसका bending moment diagram जो है कुछ है इस तरीके से बनेगा ठीकर ना इसकी जो height होगी वो wl square by 8 के बराबर ही होगी अगर इसकी height के बात करें तो यह value होगा हमारा wl square by 8 ठीकर ना जब l बराबर 2 हो जाएगा तब जाकर के जो maximum bending moment होता है वो 0 के बराबर होता है ठीक है तो इसका मान 0 भी होसकता ठीक है इसका मान 0 सब्सक्राइब तो आप देखेंगे 8 लिखे हुए है और 2 यह लिखाई यह चार हो गया अब देख रहे हैं 8 is greater than 4, मतलब यहाँ आठ रख दाँ और यहाँ पर 4 का स्कार, ठीक है, तो आप देखेंगे इसका value 0 से ज्यादा आएगा, जैसे 0 से ज्यादा आएगा, थम समझ जाएंगे, कि यह positive value आ रहे है, मतलब कि यह 0 नहों करके 0 से ज्यादा होगा, तब इसका जो bending moment diagram होगा, कुछ इस तरीके से होगा, मतलब कि यह वाला जो कर्व है, यह L is greater than 2A है, और नीचे वाला जो कर्व है, यह L बराबर 2A है, ठीक है, इसका मान negative भी हो सकता है, कब हो सकता है, जब L is less than 2A हो जाएंगे, मतलब यह वाला छोटा हो जाएंगे, और यह वाला बड़ा होगा, तो सामने minus है तुरंत इसकी value minus में आएगी, ठीक है, तब इसका bending moment जो diagram होगा, वो हो जाएगा हमारा कुछ इस तरीके से, ठीक है, और यह वाला कर्व हमारा है less than 2A पर, ठीक है, तो maximum bending moment का 3 value हो सकता है, जब L बराबर 2A हो जाएगा, तो maximum bending moment 0 हो जाएगी, ठीक है, जब L is greater than 2A हो जाता है तो maximum bending moment positive हो जाएगा, ठीक है, जब L is less than 2A हो जाएगा, तो maximum bending moment जो है, वो हमारा negative हो जाएगा, तीन तरीके का आपका BMD बन सकता है, ठीक है, चलिए, एक चीज और आपको बता देते हैं, अगर मालने हम लोग L is greater than 2A, ठीक है, अगर हम मालने है, L is greater than 2A, ठीक है, तो हमारा जो curve रहेगा, ये curve उपर वाला ही आपको दिखेगा, ठीक है, ये उपर वाला ही आपको दिखने लगेगा, curve, ठीक है, इसकी एगर height देखें यहां से, तो इसकी जो height होती है, ये होती है, WL square by 8 होता है, ठीक है, तो इसकी जो height होती है, होती है, WL square by 8, ठीक है, ठीक है, जो वाला ये portion आपको दिख रहा है ये positive ये value जो दिख रही है आपको इसी को बोलते हैं हम लोग design moment इसी को कह दिया जाता है design moment कह दिया जाता है अथवा इसी को कह दिया जाता है positive bending moment ठीक है positive bending moment कह दिया जाता है अथवा इसी को कह दिया जाता है maximum bending moment ठीक है maximum bending moment अथवा positive bending moment अथवा design moment इसकी जो value होती है वो होती है W upon 8 bracket में L square minus 2A का whole square ठीक है इसका value और इसका value आपका सेम ही आएगा अगर numerical value यहां पर रखेंगे तो एक ही चीज आएगा तो इसी positive bending moment को ही बोला जाता है design moment अथो maximum bending moment ठीक है चलिए अब आते हैं लोग अपने questions पर ठीक है तो हमारा जो question था कहरा अगर maximum bending moment जो है जीरो हो जाए तो यह बाई बी का ratio क्या होगा ठीक है तो यहां पर questions में हमारे दिये था भी maximum bending moment जीरो तभी जब होता है जब यह बराबर टूए होता है यह के जगह हमारा बी लिखा हुआ है उसके बाद लिखेंगे हम लोग टूए ठीक है एक ही लाइन में इस questions का solution बन गया लेकिन उसके पीछे आपको इतनी जानकारी होगी तभी निकाल पाएंगे आप ठीक है तो यहां से आपका answer हो जाएगा नुमेरिकल वैलू दे देगा जैसे माल लेते हैं अलके जगह दिया है हमारा चार मीटर और यहां पर दिया है हमारा तीर मीटर और यहां भी दिया है आपका तीर मीटर ठीक है कह रहा है जो maximum bending moment होगा ओ होगा कहेगा maximum bending moment maximum bending moment will be अधिकतम bending moment होगा आपसन आपका होगा negative आपसन भी होगा positive आपसन सी होगा A and B both और D आपसन रहेगा none of D ठीक है अगर आप इसका answer चाहते हैं तो आपको किस तरीके से solve करना है वो आपको बताते हैं ठीक है अगर L बराबर हमारा 2A होता है तो maximum bending moment जो होती है वो 0 होती है ठीक है अगर L is greater than 2A होता है तो हमारा क्या होता है positive bending moment होगा लेकिन L is less than 2A होता है तो यह होता हमारा negative bending moment ठीक है ना पहले हम लोग directly check करते हैं इसी पर L के जगह हमारा 4 है ठीक है ना और 2A के जगह देखे यह बराबर 3 है तो हो जाएगा 3 दूना 6 तो आप देख रहे हैं 6 बढ़ा है 4 से यानी कि L is less than 2A है तो हमारा maximum bending moment जो होगा वो negative होगा ठीक है इसी से related questions और आ सकता है कहेगा कि अगर यह beam दिया हुआ है तो इसमें point of contraflexor कितने बनेंगे ठीक है ना point of contraflexor उनको बोलते हैं जहाँ पर bending moment diagram अपना sign change करता है negative से positive अथा positive से negative जाता है ठीक है तो यह जी lesser than 2A है अगर L is less than 2A है तो इसका जो bending moment diagram बनेगा कुछ इस तरीके से बनेगा यह जो bending moment diagram है अपना sign ही change ही नहीं करेगा तो यहाँ पर क्या होगा एक भी point of contraflexor अथा point of inflexion नहीं बनेगे ठीक है अथा questions में आ जाए कुछ इस तरीके से आठ हो जाता है जैसे आठ रखें तो L is greater than 2A हो जाएगा तो इसका bending moment diagram कुछ इस तरीके से बनेगा यहाँ पर point of contraflexor आपका 2 मिल जाएगा ठीक है ना चलिए इस topics related और भी questions देखते हैं जो IES में आ चुके हैं ठीक है यह questions कर रहा है for the beam shown in the given figure comma the maximum positive bending moment is equal to negative bending moment the value of L1 is यह वाला questions क्या कह रहा है एक beam दिया गया है questions में कुछ इस तरीके देखिए UDL इस पर load लगा है W किलो न्यूटन पर मिटर ठीक है यह questions EAC में मतलब IES में 1996 में आ चुका है ठीक है यह आपका support है यहाँ पर भी support है यह दूरी आपका L दिया question में overhang के span के लंबा L1 दिया है और यह भी आपका L1 दे रखा है ठीक है ना questions में कह रहा है कि maximum positive ending moment और negative ending moment जो है एक दूसरे के बराबर है तो L1 का मान क्या होगा L1 की value क्या होगी ठीक है ना तो अगर इसका BMD बनाए हम तब देखिए यह बना दे रहे हैं हम एक line ठीक है एक बना दिया है baseline अब बना देंग हम इसकी BMD ठीक है ना कहरा positive यानि यह जो फिगर है positive में जाएगा तो यह आपका हो गया negative bending moment यह हो गया हमारा WL1 स्क्वाइर बाइटू डबलू एलवन स्क्वाइर बाइटू ठीक है और यह positive हो जाएगा फिर यह बनेगा BMD कुछ इस तरीके से ठीक है ना यह हमारा जो यह वाला करवा आपको दिख रहा है उपर वाला यही maximum positive bending moment है ठीक है ना अगर आप ध्यान से देखें यहां से इसको बेस मालने है तो यह ज बाइट में से इतनी वैलू आपको घटानी पड़ेगी और यह वैलू है डबलू एलवन का स्क्वाइर बाइट यह हो जाएगा डबलू एलवन स्क्वाइर बाइट माइनस डबलू एलवन स्क्वाइर बाइट तो यह हो गया आपका maximum positive bending moment ठीक है उसके बाद क्या कर रहा है यही maximum positive bending moment negative bending moment के बराबर है तब 11 का मान क्या होगा ठीक है तो इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं questions के अनुशार तो positive bending moment positive bending moment negative bending moment के बराबर है ठीक है न तो इसमें देखे आप यह सब में common है काड़ दिये उसके बाद क्या कर रहे है 11 square by 2 को उधर बेजेंगे तो 11 square by 2 इधर minus उधर जाएक पलस हो जाएगा और इसी में जाकर के जूड़ जाएगा 11 square by 2 में आधा आधा जूड़ेंगे तो एक हो जाएगे इधर बचा L square by 8 बराबर 11 का square है 11 का हमें मान निकालना है ठीक तो 11 square by 8 8 को लिख सकते हैं 4 by 2 उसके बाद क्या करना है रूट ले ले लेना तो तुरंत आ जाएगा 11 बराबर एल अपान 2 root 2 ठीक है ना इसी से related एसी में questions और आया था 2003 में उसको भी देख लेते हैं ठीक है ना questions कह रहा है the bending moment for which the beam shown below is to be designed is questions क्या कह रहा है कि जो चित्र में beam दिया गया है इसके लिए design moment क्या होगा ठीक है ना यानि पूछ रहा है कि maximum bending moment क्या होगा अगर maximum bending moment की बात करें तो इसके मीड में develop होगा वह होता है w by 8 l square minus 2a का whole square ठीक है आप क्या कर सकते हैं w की जगह ये load लिख सकते हैं 100 divide by 8 l के जगह 8 दिया हुआ है तो 8 8 64 ठीक है और 4 का square करेंगे तू 16 ठीक है न उसके बाद 64 में से 16 घटाएंगे ये हो जाएगा हमारा 100 divide by 8 उसके बाद 64 में से जैसे 16 घटाएंगे वैसे बचेगा आपका 48 और इसको काड़ सकते हैं 8 6 एंट आर तारीस सो गुड़े 6 ठीक है ठीक है तो बच्चा हमारा सो गुड़े 6 यह हो गया हमारा 600 क्यों किलोन्यूटन मींटर तो डिजाइन मोमेंट जो हो जाएगा हो हो जाएगा हमारा 600 क्यों न्यूटन मीटर तो इन सब कोश्चन के सलूशन से हमें क्या-क्या चीज़ें मिली हैं आप उसका सौट नूट बना सकते हैं ठीक है यानि कि यह जो टॉपिक है यह जो टॉपिक आपको बताएं यह पेपर के लिहाज से बहुत ज्यादा नोट में हंड्रेड़ पर्षेंट होना चाहिए ठीक है लाज जो लुभ सिखें हैं कि इस परकार के सवाल में जो मैक्सिमम बेंदिंग मूमेंटप होगा वह बीच जोगा उसकी वाईलू यह स्क्वाइर माइनस कोई का होगा आथ्वा यहीं वैलू हो जाए डवले एलौ स्क of counter-flexure इसमें कितना होगा ठीक है न अगर L is greater than 2 है तो 2 point of counter-flexure बनेगा अगर L is less than 2 है तो एक भी नहीं बनेगा 0 बनेगा L बराबर 2 है तब भी आपका point of counter-flexure 0 बनेगा ठीक है यह चीज़ है आप सीख लिए है ठीक है ना maximum design moment के बारे में आप सीख लिए है तो maximum design moment आपका यह है अथवार पॉजीटिव बेंडि मुमेंट जो है वह भी हमारा डबुल इसक्वाइर बाइट माइन डबुल इसक्वाइर बाई टू है यह भी सीख लिए है ठीक है और इसके SMD BMD के बारे में सीख लिए है ठीक है अगर हम इस्टेंता material के SMD BMD के 10 से 12 questions पढ़ लेते हैं तो आपका SMD BMD का topic अच्छी तरीके से clear हो जाएगा क्योंकि paper में फिलहाल questions ही आने वाले है theoretical चीज़े नहीं आने वाली है जो आपके किताब में है ठीक है यहां पर questions पूछे जाते हैं तो questions का आपको जवाब देना आना चाहिए वो भी बिल्कुल छोटे से समय में ठीक है चलिए मिलते हैं अब next lecture में